जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study with Kundan Kumar में। आज बात करेंगे बिहार बोर्ड हिंदी कक्षा बारहवीं और आप सबके लिए बिहार बोर्ड हिंदी से मॉडल पेपर तैयार किए हैं जो कि सेट तीन है। और अभी तक आपने एक और दो सेट नहीं देखे हैं तो जाके जरूर देख लीजिएगा, जिसका लिंक हम आपको आई बटन में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहां से आप जाके डायरेक्ट देख सकते हैं। अगर आप एक से लेके दस तक सेट देख लेते हैं तो आपको बोर्ड एग्जाम में 95% लाने से कोई भी नहीं रोक सकता है, क्योंकि आपको जो भी प्रश्न पढ़ाने वाले हैं इसी से प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ऑल कर लीजिएगा। टेलीग्राम आपको 100% ज्वाइन करना है, क्योंकि आपको टेलीग्राम पे Quiz और टेस्ट लिया जाता है जो कि सबसे अच्छा होता है, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहां से आप जाके डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप Art's का पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं जहां पर आपको ऑल पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, तो आपको इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं एक नंबर से। और आपको क्या करना है, फटाफट कमेंट करते हुए चलना है। अगर आपने लाइव क्लास ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है, तो आप क्या कीजिए, कमेंट बॉक्स दिख रहा होगा, वहां पर आप एक नंबर से पचास नंबर तक कमेंट करते हुए चलिएगा, ताकि आपका प्रैक्टिस जो है ना हाई लेवल का हो जाए। ठीक है, तो आपसे रेडी है? यस है नो? आप सब फटाफट कमेंट करके बता दीजिएगा। चलिए अब हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं। और एक नंबर में क्या लिखा है कि हिंदी प्रादीप नामक मासिक पत्रिका निकालने का प्रारंभ किसने किया था? तो आपको पता है, एक नंबर आपको तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पता होना चाहिए कि हिंदी प्रादीप नामक जो है वो बालकृष्ण भट्ट के द्वारा ही क्या किया गया, निकाला गया था। ठीक है, तो आपका सी बिल्कुल ही राइट आंसर है। अब चलिए सेकेंड नंबर प्रश्न में देखते हैं, और यहाँ पर क्या करा है कि बालकृष्ण भट्ट की रचना है। बालकृष्ण भट्ट जो है वह कोई कविता लिखे हैं जिसका नाम क्या है, बातचीत। और सॉरी कविता नहीं, निबंध कर सकते हैं, निबंध लिखे हैं। और यह निबंध इतना अच्छा है जो कि सुन के अगर आप सुनिएगा तो बहुत ही मजा आएगा। चैप्टर वन इसीलिए बहुत ही बेस्ट है, तो जाके जरूर देखिएगा चैप्टर वन अगर आपने नहीं देखे हैं तो। ठीक है, अब चलिए सेकेंड नंबर थर्ड नंबर प्रश्न में देखते हैं। और यहाँ पर क्या करा कि कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट की नहीं है, ऐसा कौन सी रचना है जो बालकृष्ण भट्ट नहीं लिखे। तो न्यूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान, सद्भाव का भाव, परीक्षा गुरु। तो आपको पता है कि जो बालकृष्ण भट्ट जो है ना वो परीक्षा गुरु नहीं लिखे, तो डी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं चार नंबर प्रश्न में क्या करें कि कौन सी कृति जायसी की नहीं है, कौन सी कृति जायसी की नहीं है। तो ये आपको पता है कि मृगांक मृगांकवती जो आपके हैं डी वाले, वो आपको जायसी के द्वारा नहीं लिखे गए हैं। जैसे पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, ये सब जो है ना जायसी के द्वारा लिखा गया है। अगर आप किसी के देखेंगे तो मलिक मोहम्मद जायसी के नाम से पूरा फेमस है। ठीक है, याद रख लीजिएगा।
अब देखिए पांच नंबर में क्या करें कि समेरु का पर्यायवाची है, पर्यायवाची जो शब्द होता है समेरु का वो क्या होता है? तो उसका जो पर्यायवाची शब्द होता है कंचनगिरी होता है। क्या होता है? कंचनगिरी, जो कि आप चैप्टर वन का देखिएगा, ये जो मलिक मोहम्मद जायसी है उन्हीं से करबक पाठ है, उसी में से ये शब्द उठाया गया है, क्या? समेरु। ठीक है, तो आपका राइट आंसर बी होगा। अब चलिए आपके सामने छह नंबर प्रश्न में क्या कर रहा है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म हुआ था। ये जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी है इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? गुलेर ग्राम में, कांगड़ा में, बनारस में या जयपुर में? तो आपको पता है कि छह का राइट आंसर क्या होगा? जयपुर में हुआ था। कहाँ होता? जयपुर में। और वहीं पर पूछते हैं कि मूल जन्म क्या है, ये छोड़िए, सो थोड़ा हटाइए, डी आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अब देखिएगा सात नंबर प्रश्न में क्या करा कि तेरी कुरमाई हो गई यह किस कहानी से संबंधित है? तेरी कुरमाई हो गई किस कहानी से संबंधित है? तो आपको पता है कि उसने कहा था कहानी से संबंधित है। और अब आपसे हम एक प्रश्न पूछते हैं कि उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुआ? तो बिल्कुल आपने बहुत अच्छे, कब हुआ था? 1915 में, सही बात है, द्वितीय विश्व युद्ध के समय। ठीक है, चलिए अब आपके सामने द्वितीय विश्व नहीं प्रथम विश्व युद्ध हो गया था, उसके बाद ही यह हुआ था। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा आपके सामने आठ नंबर प्रश्न है कि लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? उसने कहा था या रोज का, सुखमय जीवन या तिरिज का। तो आपको पता है कि जो लहना सिंह है ना वो उसने कहा था कहानी के पात्र है और बहुत ही अच्छा कहानी भी है, लव स्टोरी कहानी है, सुनिएगा तो और अच्छा लगेगा आपको भी। ठीक है, अब यहाँ पर नौ नंबर में देखिए क्या करा कि भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूजे थे? भगवान श्री कृष्ण भी, आप सोच लीजिए, भगवान श्री कृष्ण जी भी थे, वो किसी न किसी कवि के, मतलब कोई कवि थे, तुलसीदास थे या जायसी या कबीरदास थे, सूरदास, उस कवि के क्या थे? पूज्य थे। ठीक है, तो फटाफट बताइए नौ नंबर का राइट आंसर क्या होगा। चलिए आपका कमेंट बहुत ही जल्दी आना चाहिए क्योंकि आप कमेंट नहीं करेंगे तो क्या फायदा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे, आपका जो राइट आंसर आ रहा है डी आ रहा है। आगे चले, देखिए बहुत स्टूडेंट बोलते रहते हैं कि सर आप लाइव क्लास कब कराते हैं? लाइव क्लास कराते हैं तो हमको पता नहीं चलता है। ठीक है, तो यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिएगा self study with Kundan Kumar Hindi का वीडियो देखना है तो हिंदी आगे कीजिएगा, जैसे self study with Kundan Kumar Hindi objective question मुझे ये देखना है तो हम ये सर्च करेंगे तो आपको आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखिएगा ग्यारह नंबर प्रश्न में क्या करा है कि लोकनायक के नाम से प्रसिद्ध है, लोकनायक के नाम से प्रसिद्ध जो आपके हैं जयप्रकाश नारायण जी है। ठीक है, तो आपका डी राइट आंसर होगा। और यहाँ पर याद रखिएगा ये जो लोकनायक जयप्रकाश नारायण जो है एक प्रकार के भाषण लिखे हुए थे और बहुत ही अच्छा भाषण था जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या किए थे, उन्नीस सौ चौहत्तर में एक भाषण भी दिए हुए थे, छात्र आंदोलन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बारह नंबर में देखिएगा कि जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था, जो कि अभी जस्ट आपसे पूछा गया था। बिल्कुल आपसे का जो बहुत ही अच्छा आ रहा है कि पटना में पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को दिया गया था, पटना के गांधी मैदान में। कहाँ दिया गया था? पटना के गांधी मैदान में पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को संपूर्ण क्रांति का क्या दिया गया था, ऐतिहासिक भाषण था, जो कि ऐसा भाषण अभी तक संभव नहीं है, अभी तक सोच सकते हैं, और ऐसा भाषण था भी नहीं, ठीक है। ये किसके द्वारा दिया गया था? तो जयप्रकाश नारायण के द्वारा दिया गया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा तेरह नंबर में क्या करा कि प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था। प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन जो हुआ था वो आपको पता है कि उन्नीस सौ बावन में जो है प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था, तो ए आपका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा चौदह नंबर प्रश्न में कि तुलसी के बचपन का नाम क्या था। वाह वाह, बचपन का नाम तो आपका भी अलग होगा, ठीक है। जैसे मेरा नाम है कुंदन, तो बचपन में हमें दूसरा नाम से बुलाया जाता था। चलिए अब यहाँ पर शेयर करना उचित नहीं है। चलिए तुलसी के बचपन का नाम क्या था? राम बोला, श्याम बोला, हरि बोला, शिव बोला। तो आपको पता है कि तुलसी के जो बचपन का नाम था वो आपको पता है ना, क्या नाम था? राम बोला, ठीक है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर आपके सामने पंद्रह नंबर में कि कौन सी कृति तुलसी रचित है, कौन सी कृति तुलसी रचित है। तो आप फटाफट बता दीजिएगा पंद्रह नंबर का राइट आंसर क्या होगा कि तुलसीदास के द्वारा रचा गया था। तो ये रामचरितमानस जो देख रहे हैं वो आपके तुलसीदास के द्वारा लिखा गया है या रचा गया है कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आपके सामने सोलह नंबर में कहा जा रहा है कि किस रचनाकार की पंक्तियां है, किस रंच, यह इसमें जो है ना प्रश्न छूटा हुआ है जो कि अर्धनारीश्वर पाठ में से लिया गया है। यहाँ पर हम प्रश्न आपको बोल देते हैं तब आपको समझ में आ जाएगा। क्या करा है कि किस रचनाकार की पंक्तियां है। नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो ये प्रश्न जो है आपके रामधारी सिंह द्वारा कहा गया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा सत्रह नंबर में क्या कह रहा है कि किस रचना पर दिनकर को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था। ये जो दिनकर जी देख रहे हैं उसे साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था काव्य की भूमिका, संस्कृत के चार अध्याय, रेशमी रथ या रेणुका। तो आपको पता है कि जो है ना दिनकर जी को, रामधारी सिंह दिनकर जिसका नाम भी आपको पता है, ये किसके नर और नारी के गुण के बारे में बहुत ही अच्छे से डिफिनेशन दिए हैं और उसे साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो किस लिए ये दिए थे? संस्कृत के चार अध्याय जब लिखे थे ना उस पर उसे दिया गया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा ये जो प्रेमचंद्र क्या थे, प्रेमचंद्र गीतकार थे, कथाकार थे, फिल्मकार थे या संगीतकार थे। तो ये जो प्रेमचंद्र थे वो एक प्रकार के कथाकार थे। कौन थे मेरे दोस्त? प्रेमचंद्र एक प्रकार के कथाकार थे। तो बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए चलिए अब आगे चलते हैं, यहाँ पर दस नंबर में देखते हैं और सॉरी उन्नीस नंबर में देखते हैं, नाभादास किसके समकालीन थे? नाभादास जो थे वो किसके समकालीन थे? सूरदास, तुलसीदास या विद्यापति के? तो फटाफट बता दीजिए। तो ये जो नाभादास है ना वो तुलसीदास के समकालीन थे, ठीक है। अब चलिए बीस नंबर में देखते हैं कि नाभादास किस काल के कवि थे? नाभादास जो थे आपके वो किस काल के कवि थे? तो ये जो थे भक्ति काल के थे। याद रखिएगा मेरे दोस्त, दो से तीन जो कवि है वो आपके भक्ति काल के, बाकी सब जो देखिएगा वो आधुनिक काल के है, बुक टू से कहिएगा तो, ठीक है। अब आगे बात करते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है कि किसके बिना नहीं कहानी की कल्पना नहीं की जा सकती, किसके बिना कहानी की कल्पना नहीं की जा सकती है? तो ये फटाफट कमेंट करके बता दीजिएगा। नई कहानी, यहाँ पर नई कहानी होनी चाहिए, आ, नहीं नहीं नहीं, ठीक है, नई कहानी की कल्पना नहीं की जा सकती है, तो ये आपको बताना है फटाफट। तो बिल्कुल आप सबका जो राइट आंसर आ रहा है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के द्वारा, तो ये आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। बाईस नंबर में देखिएगा कि अज्ञेय का उपन्यास नहीं है, अज्ञेय का उपन्यास नहीं है, त्रिशंकु जो देख रहे हैं वो अज्ञेय जी के नहीं है। बाकी जो एक शेखर एक जीवनी है, नदी के दीप, अपने अपने अजनबी, ये जो है क्या है अज्ञेय जी के द्वारा लिखा गया है। और ये जो रोज है उसी का एक पार्ट है, ठीक है, रोज में भी अज्ञेय ही जयती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा तेईस नंबर में क्या करें कि रोज कहानी में अतिथि बनकर कौन आता है? अतिथि बनकर जो आपको पता है कि मालती के दूर के रिश्तेदार का भाई आता है, अतिथि बनकर। अतिथि मतलब क्या होता है? गेस्ट, एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? सी होगा। अब यहाँ पर देखिएगा कि भूषण की कविता है, भूषण की कविता है कवित, मृतभूमि, झंकार, तोरती पत्थर। तो आपको चौबीस नंबर का फटाफट बताना है, तो बिल्कुल आपका जो राइट आंसर क्या होगा? कवित होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर ये हाइफन होना चाहिए, आपका राइट आंसर अब हो गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर पच्चीस नंबर देखिएगा कि भूषण के पिता का क्या नाम था? गजब प्रश्न है, इसे याद कर लीजिएगा। भूषण के पिता का नाम क्या था? रत्नाकर त्रिपाठी, नंदन त्रिपाठी, भ्रूनंदन त्रिपाठी, शत्रुघ्न त्रिपाठी। तो आप बता दीजिए। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छा, आपका जो राइट आंसर क्या होगा? ए होगा। अब यहाँ पर देखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, इस प्रश्न को आप हंड्रेड परसेंट जरूर याद कर लीजिएगा, बोर्ड के लिए भी आपके नॉलेज के लिए भी ठीक प्रश्न, ठीक है। करके भगत सिंह ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? आहा हा, क्या गजब बोले, किसी मृत्यु को भी सुंदर कह सकता है, गजब बात बोले हैं भगत सिंह कि अपराध के बदले दी गई फांसी, ये तो हम भी नहीं चाहते, अपराध करेंगे और उसके बदले में फांसी देगा तो ये सुंदर तो हो नहीं सकता है। देश की सेवा के बदले दी गई फांसी, ये थोड़ा सा सुनने में चाहट लग रहा है, दुर्घटना में तो ये तो कह नहीं सकते उपरोक्त में से सभी। तो यहाँ पर जो आपका जो राइट आंसर क्या होगा? बी होगा, कि देश सेवा के बदले में जो फांसी मिलती है वो बहुत ही अच्छा होता है। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल में कि कहीं पे घोटाला हो रहा है और हम यहाँ पर जाके एक बम गिरा दिए। क्या हुआ है, यहाँ पर कहीं घोटाला हो रहा है और वहाँ पर जाके हम बम गिरा दिए, जिससे वहाँ के जो घोटाला करने वाले लोग थे वो मारे गए और उसके बदले में मुझे फांसी मिलेगी। तो ये क्या होगा मेरे लिए, क्या होगा, सुंदर होगा, राइट, सही है ना? ये सही बोले है कि नहीं, आप सब जरूर कमेंट करके बताइएगा और मुझे खुशी होगी आपका कमेंट पढ़ के, ठीक है। चलिए अब यहाँ बताइएगा सत्ताईस नंबर में कि विद्यार्थी और राजनीतिक शीर्षक निबंध का किसका लिखा हुआ है। ये जो राजनीति और विद्यार्थी और राजनीति शीर्षक निबंध का निबंध किसका लिखा हुआ है, रामचंद्र शुक्ल, गुलाब, भगत सिंह या दिनकर। तो इसमें जो आपका राइट आंसर क्या होगा, भगत सिंह होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा गणेश शंकर विद्यार्थी किस पत्र का संपादन करते थे। गणेश शंकर विद्यार्थी जो है वो किस शंकर का, सॉरी गणेश शंकर विद्यार्थी किस पत्र का संपादन करते हैं, तो ये जो प्रताप नामक जो देख रहे हैं उसका संपादन करते थे, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा कि जयशंकर प्रसाद किस काल के कवि थे। जयशंकर प्रसाद जो थे आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। आपको हमेशा याद रखना है एक दो तीन, ये जो तीन और चौथा में है शायद रीति काल है, ठीक है। और उसके बाद जितना भी चैप्टर आया वो सब के सब आधुनिक काल के हैं। तो ये जो जयप्रकाश नारायण जो देख रहे हैं वो आपके आधुनिक काल के हैं, राइट। याद हो गया ना, बिल्कुल याद हो गया होगा। तीस नंबर में देखिएगा कंकाल क्या है। कंकाल क्या है, तो एक प्रकार के कंकाल जो है आपको उपन्यास है, ठीक है। चलिए राइट आंसर आपको सी पता चल गया। अब देखिएगा इकतीस नंबर में कि ओ सदनीरा से संबंधित नहीं है। ओ सदनीरा से जो है वो संबंधित नहीं है, तो कौन सा संबंधित नहीं है, तो फटाफट बता दीजिए। तो ये जो गंडक नदी देख रहे हैं वो आपको संबंधित नहीं है, ठीक है। चलिए अब यहां पर देखिएगा बत्तीस नंबर प्रश्न में कि ओ सदनीरा में बिहार के किस भूभाग की संस्कृति का वर्णन किया गया है। देखिएगा ये जो ओ सदनीरा है वो क्या किया गया है, जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया, ठीक है। भूभाग मतलब भूमि के बारे में, किसके, बिहार के भूमि के बारे में वर्णन किया गया है। तो ये जो है चंपारण के बारे में बताया गया है और चंपारण के नील उल की खेती के बारे में बहुत ही अच्छे से डिफिनेशन दिए हैं। और कौन दिए हैं, जगदीश चंद्र माथुर। याद रख लीजिएगा, निबंध एक प्रकार का है। थारन शब्द का शाब्दिक अर्थ, सॉरी थारन शब्द किस शब्द से विकसित हुआ था, थार से हुआ था। किसे, थार से हुआ था। बी आपका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं चौंतीस नंबर प्रश्न में कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता किस काव्य संग्रह से ली गई है। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये कहानी सुनेगा ना तो आपके आंख से आंसू गिरना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आंखों गिर मतलब आंख से आंसू गिर जाएगा अगर इस कहानी को अगर अच्छे से समझते हैं तो, ठीक है। तो क्या करेंगे, पुत्र वियोग शीर्षक कविता किस संग्रह से ली गई है, तो ये जो आपके हैं चौंतीस नंबर का जो प्रश्न है मेरे दोस्त वो आपके मुकुल से लिया गया है। किससे लिया गया है, मुकुल से, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिएगा सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रतिनिधित्व कविता संग्रह कौन सा है? तो ये मुकुल ही है, ठीक है, याद रखिएगा। सिपाही की माँ, सिपाही की माँ रचना विद्या है, ये जो सिपाही की माँ है वह क्या एक प्रकार के है? एकांकी है, उपन्यास है, नाटक है या कहानी है? तो ये जो सिपाही के माँ है वो क्या लिखे हैं, मतलब क्या है एक प्रकार का। चलिए इसमें जो आपका राइट आंसर क्या होगा? एकांकी होगा। और इसमें नाटक की तरह ही किरदार लिखा गया है और इसमें आठ व्यक्ति थे, कितने? आठ पाठ, मतलब आठ व्यक्ति थे और इसी का नाटक की तरह ही था एक, ठीक है। सिपाही के माँ किसके, इसके रचयिता जो है मोहन राकेश है, ये भी याद रख सकते हैं। अब देखिएगा सैंतीस नंबर में क्या करा है कि कौन सी कृति मोहन राकेश की नहीं है, कौन सी कृति जो है वो मोहन राकेश की नहीं है? तो एक और जिंदगी, अंधेरे बंद, सॉरी अंधेरे बंद कमरे, इतिहास और आलोचना, आधे अधूरे। तो सैंतीस नंबर का राइट आंसर बता दीजिए फटाफट क्या होगा। बहुत अच्छा, इसका जो राइट आंसर क्या होगा? इतिहास और आलोचना, ठीक है। अब यहाँ पर रखिएगा अड़तीस नंबर प्रश्न में कि मोहन राकेश की एकांकी का शीर्षक है, मोहन राकेश, तो आपको पता है कि सिपाही की माँ, ठीक है। अब चलिए उनचालीस नंबर में कि कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है, कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? तो आपको पता है कि शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा कौन सा है, काल तुझसे हो रहा है मेरे। <coughs> चलिए तो इसका राइट आंसर हम आपको बता दिए हैं कि काल तुझसे हो रहा है मेरी, ठीक है, तो सी आपका राइट आंसर होगा। अब चलिए आपके सामने चालीस नंबर प्रश्न में क्या कहते हैं, सुकून की तलाश किसकी रचना है, सुकून की तलाश किसकी रचना है? तो फटाफट बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा चालीस नंबर का। तो सुकून की तलाश जो है आपके किसके द्वारा लिखा गया है, शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा रचा गया, ठीक है, ये भी आप याद रख लीजिएगा। अब देखते हैं इकतालीस नंबर में कि प्रगीत और समाज किस पुस्तक में संकलित है, प्रगीत और समाज किस में है, वाद विवाद संवाद में किया गया है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, बी होगा, ठीक है। नामवर सिंह के गुरु कौन थे? नामवर सिंह के जो गुरु थे वो आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी थे, रामचंद्र शुक्ल थे, राम वृक्ष बेनीपुरी थे, या इनमें से कोई नहीं। तो नामवर सिंह के जो गुरु का नाम क्या था मेरे दोस्त, बयालीस नंबर का फटाफट बता दीजिएगा। बहुत अच्छे, ये जो थे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी थे, ठीक है, याद रख लीजिएगा। अब यहाँ पर जो ये प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ वाले प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था ये बता दीजिए। नामवर सिंह का जन्म जो हुआ था वो आपको 28 जून 1927 को हुआ था, तो ये आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर चौवालीस नंबर देखिए, कौन सी कृति, कौन सी रचना मुक्तिबोध की नहीं है, कौन सी रचना मुक्तिबोध की नहीं है? नई कविता का आत्मसंघर्ष, बिहार पूर्ण मूल्यांकन। इसमें बताइए कि राइट आंसर क्या होगा चौवालीस नंबर का। तो चौवालीस का जो आपका राइट आंसर क्या होगा वो आपका बी होगा। ये जो मुक्तिबोध है वो नहीं किए हैं, ठीक है, बिहार पूर्ण मूल्यांकन, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कौन सी कृति मुक्तिबोध की है, कौन सी कृति मुक्तिबोध की है, तो ये आपको पता है। पैंतालीस नंबर का आपको पता होना चाहिए, बहुत बढ़िया है। ये जो द्रौपदी देख रहे हैं वो आपका राइट आंसर होगा, ठीक है।
चलिए छियालीस नंबर देखते हैं कि ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है। ओम प्रकाश वाल्मीकि की जो रचना है वो आपको जूठन है। क्या है? ओम प्रकाश के जो रचना है वो एक प्रकार की जूठन है, ठीक है। सैतालीस नंबर देखिएगा, दलित साहित्य सौंदर्य शास्त्री के रचनाकार कौन है? दलित साहित्य सौंदर्य शास्त्री के रचनाकार कौन है? तो सुदर्शन, प्रेमचंद्र, जगजीवन राम, ओम प्रकाश वाल्मीकि। दलित, दलित के बारे में पूछे जा रहे हैं तो आपको पता है कि जो जूठन है इसके रचयिता कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि। और इसमें क्या गया है? दलित परिवार के बारे में बहुत ही अच्छा से बताया गया है। और दलित परिवार के बारे में क्या क्या जो देखते हैं हम अपने समाज में, उसके बारे में ज़्यादा खासकर निचोड़ तरह से बताया गया है। किसके द्वारा? ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। आत्मकथा के लेखक की माँ किसके यहाँ काम करती थी? ये जो ओम प्रकाश वाल्मीकि देख रहे हैं उसकी माँ कहाँ पे काम करती थी? सोमदत्त तांगा के घर, यज्ञदत्त तांगा के घर, ब्रह्मदेव तांगा के घर या ज्ञानदेव तांगा के घर? तो इसके घर पे क्या करते थे इसकी माँ? किसके? आत्मकथा जैसे है ओम प्रकाश वाल्मीकि है, उसकी माँ कहाँ? इसके यहाँ पर काम करती थी, जूठा बर्तन तो धोती होती थी ये, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग कहानी है। बाद में इसका जो है ना पोता या शायद बेटा उसके घर पे जाता है, किसके? ओम प्रकाश वाल्मीकि के, तो उसको याद आ जाता है बचपन के बारे में कि जब वो ऐसा ऐसा था तो ऐसा हुआ था। बहुत अच्छा कहानी, इंटरेस्टिंग कहानी सुनेगा तो। देखिए हर हिंदी का कुछ ना कुछ कहानी आपको अच्छा सा चीज नॉलेज सिखाता है। अधिनायक किस कवि का रचना है? अधिनायक जो है आपके किस रचना का है तो बता दीजिए। अधिनायक जो आपके हैं वो आपके फटाफट बता दीजिएगा रघुवीर सहाय के, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने रघुवीर सहाय का जन्म कब हुआ था? रघुवीर सहाय का जो जन्म हुआ था मेरे दोस्त वो हुआ था 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, ये भी याद रख लीजिएगा। अब आप सबको सेट चार जल्दी आ जाएगा क्योंकि हम टारगेट लिए एक से लेकर दस तक सेट हम आपको पूरा करा के ही छोड़ेंगे। कितना? एक से लेकर दस तक सेट जरूर कराएंगे। और आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा सर वीडियो अच्छा था और आगे भी सेट जरूर लाइए। ऐसा कमेंट करते ना तो थोड़ा सा दिल फीलिंग होता है, हाँ अच्छा लग रहा है। और प्लीज़ एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक नहीं बोले करने के लिए एक बार लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।